So hello guys, welcome to doctor gadget. पिछले वीडियो में आपको हमने बोस के पोर्टेबल होम स्पीकर की अनबॉक्सिंग दिखाई थी। आज हम उसका थोड़ा सा आपको रिव्यू बता देते हैं और इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और Bose Revolve Plus से ये कैसा डिफरेंस है ये आपको बताते हैं। इसके प्राइस कितनी पड़ी, हमने कहाँ से लिया, ये सारी चीज़ें आपको बताते हैं। दोस्तों, अगर आप एक्चुअल में ऑडियो फाइल है यानी कि म्यूज़िक पसंद करते हैं तो यह स्पीकर आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको सिर्फ बेस चाहिए तो ये स्पीकर आपके लिए नहीं है, क्योंकि सिर्फ बेस या बढ़ा हुआ बेस, इन्हेंस्ड बेस इस तरीके से आपको इसमें नहीं मिलेगा। बहुत ही एक्यूरेट बेस आपको मिलेगा इसमें। वो बेस ज़्यादा तब सुनाई देता है जब आप उस स्पीकर से दूर होते हैं, पास रहने से थोड़ा सा कम सुनाई देता है। तो अच्छे बेस की यही खासियत होती है दोस्तों मेरे हिसाब से कि पास रहने पे कम सुनाई दे और दूर रहने पे ज़्यादा सुनाई दे। जल्दी से पहले बॉक्स पे नज़र डाल लेते हैं। इस तरीके से ब्लैक क्लासी बॉक्स आता है जिसमें सामने लिखा है पोर्टेबल होम स्पीकर। ऊपर की तरफ आपको मिलेगा डिटेल्स और MRP इसका दिखा दें आपको तो 31,500 रुपीज़ MRP है। साथ ही इसका जो डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है वो है नवंबर 2019। इंपोर्ट हुआ है मार्च 2020 में इंडिया में, तो ये लेटेस्ट है इंडिया के लिए। और इसमें आपको मिलेगा एयर प्ले, साथ ही अलेक्सा का सपोर्ट। इंडिया में अभी गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट नहीं मिला है, तो जल्दी आने की इसकी संभावना है। फिलहाल तो अलेक्सा से आपको काम चलाना पड़ेगा। पोर्टेबल होम स्पीकर जो है वो 360 degree chargeable water resistant speaker है जो काफ़ी अच्छा साउंड करता है। और दोस्तों, हम हमेशा से जानते हैं कि बोस जो है वो बेस्ट साउंड करता है स्पीकर्स में। इसका बेस बहुत ज़्यादा नहीं होता, बहुत इरिटेटिंग नहीं होता, लेकिन बेस जो है वो बहुत ही प्लीजेंट होता है। और आप अगर बेस पे ध्यान देंगे तो आपको बेस सुनाई देगा, ट्रेबल पे ध्यान देंगे तो ट्रेबल सुनाई देगा और मिड पे ध्यान देंगे तो मिड सुनाई देगा। तो हर लेवल मिड, लो और हाई सभी तरह के जो फ्रीक्वेंसीज है काफ़ी अच्छे से ये रिप्रोड्यूस कर पाता है। ऐसा बोला जाता है कि जो म्यूज़िक डायरेक्टर बनाना चाहता है वो अगर आपको देखना है तो बोस या ऐसी कंपनी का स्पीकर ले जो बेस को ज़्यादा इन्हेंस नहीं करते बहुत ज़्यादा, तो एक अच्छे कंपनी का प्रीमियम स्पीकर लें। और छोटे कंपनी के स्पीकर में बेस को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया जाता है तो उससे थोड़ा अनप्लीजेंट सा एक्सपीरियंस होता है। चलिए अब बात करते हैं स्पीकर की। मैट ब्लैक कलर का स्पीकर है, आप यहाँ देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत है। नीचे परफोरेटेड एरिया है जहाँ पे 360 डिग्री स्पीकर है जहाँ से साउंड आता है। यहाँ पे आपको USB type C charging port मिलेगा। केबल से चार्ज नहीं करना चाहते तो क्रैडल आता है, उस पर रख के आप चार्ज कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे जो मेटालिक पार्ट दिया हुआ है तो चारों तरफ सेम है। यहाँ पे बोस की ब्रांडिंग ऊपर मिलेगी और ऊपर जो है कंट्रोल पैनल है। कंट्रोल पैनल के ऊपर आपको मिलेगा सॉफ्ट टच वाला, इसको कैरी करने के लिए एक हैंडल है। कंट्रोल पैनल है, इसमें आपको 7 बटन्स मिलेंगे जैसे Bluetooth, power, volume plus minus, pause play and command and mute, ये सारी बटन्स आपको इसके अंदर मिलते हैं। और यहाँ पे जो आप नहीं देख पा रहे होंगे LED light है जो मैं आपको भी दिखाता हूँ। ये देख,
Connecting to iPhone.
तो ये रहा दोस्तों यहाँ पे LED। तो ये LED काफ़ी इंटरेक्टिव किस्म का है दोस्तों। अगर आप इसमें वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो ये बढ़ता जाता है और अगर आप वॉल्यूम कम करते हैं तो ये लाइट भी उसी तरीके से रिस्पॉन्ड करता है। ये काफ़ी अच्छा और यूज़फुल फीचर है। अंधेरे में भी आप ब्लूटूथ कनेक्ट वगैरह आपका स्पीकर कहाँ रखा है ये देख सकते हैं। ये जो LED है वो RGB light है, बट अभी फ़िलहाल तो इसमें blue, white and amber colour का तीन कलर का ही लाइट जो है आपको तीन कलर्स ही दिखते हैं। हो सकता है फ्यूचर में अपडेट आए उसमें कलर्स चेंज हो, बट फिलहाल तो यही है और यही रहना क्लासी भी लगता है। बहुत ज़्यादा कलर भी होने नहीं चाहिए इसमें। यहाँ पे आपको मैट फिनिश है, रबराइज्ड कोटिंग मिलता है जो काफ़ी अच्छा लगता है छूने से। और साउंड की अगर बात करें तो बोस का साउंड बहुत ही अच्छा है, जैसे मैंने आपको पहले बताया बेस काफ़ी प्लीजेंट होते हैं और आपको कभी ये नहीं लगेगा कि इतने से स्पीकर से इतनी सारी आवाज़ आ रही है, कभी आप विश्वास नहीं कर पाएंगे स्टार्टिंग में। तो ये स्पीकर 360 डिग्री फायर करता है तो आपको पता भी नहीं चलेगा रूम में किस तरफ से आवाज़ आ रही है। तो आप बिल्कुल इसको ले सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लूटूथ काफ़ी अच्छा लगता है।
Connected.
Udiya Do Chidiya by Naeem Hazarvi.
Stop. अगर आप इस स्पीकर को लेना चाहें तो उसका लिंक वो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से ख़रीद सकते हैं। फिलहाल सभी जगह एक ही प्राइस है, तो आप चाहे amazon, फ्लिपकार्ट या रिलायंस जहाँ से चाहें खरीद सकते हैं। सभी के लिंक आप डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इतने छोटे से फॉर्म फैक्टर में दोस्तों ये इतना अच्छा साउंड देता है। अगर आप म्यूज़िक के लवर हैं तो कभी भी आपको 33,000 रुपीज़ या 25,000 रुपीज़ जो भी आपने पे किया कभी भी आपको वेस्ट नहीं लगेगा, बिल्कुल आपका पैसा वसूल होगा। क्योंकि मैं इसी तरह का म्यूज़िक पसंद करता हूँ। मुझे AR Rahman की म्यूज़िक पसंद है, अरिजीत सिंह का म्यूज़िक पसंद है, अरिजीत सिंह का मतलब वॉइस पसंद है, प्रीतम दा का पसंद है। तो ये सारे जो मैंने सुनता हूँ, जैसे बेस वाले सॉन्ग्स भी सुनते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। कई पार्टीज़ भी हमने <laughs> इसमें कर चुकी है, तो पार्टी में भी इसमें कोई कमी नहीं है। तो JBL का हमने दिए पल्स 3, पल्स 4 वगैरह देखा था, उसका बेस उतना मज़ेदार नहीं है। और मेरे पास फ्लिप 4 था, उससे काफ़ी अच्छा बेस है इसका। लेकिन अगर आप प्राइस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि आपको फ्लिप 4 में जो है 6-7 हज़ार में जो क्वालिटी मिल रही है और बोस में 25,000 या 31,000 में जो क्वालिटी मिल रही है, उसमें जो प्राइस डिफरेंस है उस हिसाब से जो है क्वालिटी में डिफरेंस नहीं है। अगर आप पैसे बचाना चाहते हैं, अगर आप सस्ती चीज़ लेना चाहते हैं तो आप JBL Flip 4 वगैरह भी ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा उसमें भी बेस मिलेगा आपको। JBL Flip 4 इसका कंपैरिजन करना एक तो गलत भी होगा, बट मेरे पास वो स्पीकर भी है, इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको वोकल्स और जो ट्रैबल है बेस के साथ में क्लियर सुनाई देना चाहिए अगर अच्छा स्पीकर है तो वो इस बोस के साथ होता है। अगर आपका बजट कम है, आपको लगभग इस क्वालिटी का आवाज़ चाहिए तो आप फ्लिप 4 या फ्लिप 5 ले लीजिए। अगर आप बहुत ही ज़्यादा डेडिकेटेड है म्यूज़िक सुनने के लिए और आप पैसे खर्च करने में आपको अखरता नहीं है इस म्यूज़िक के लिए, तो आप बिल्कुल खुशी खुशी ये ले लीजिए, आपको कभी भी नुकसान नहीं होगा। साउंड क्वालिटी देता है काफ़ी अच्छा है, साथ ही इसमें एलेक्सा सपोर्ट भी है।
तो अभी देखते हैं इसको, कमांड देखें। Alexa, most popular YouTuber in India.
The biggest Indian YouTuber by YouTube subscribers is T-Series, which has 16 crore 80 lakh YouTube subscribers.
Right. Alexa, what is the temperature today?
Which city in India?
Shimla.
Right now, in Shimla, Himachal Pradesh, it's 18 degrees Celsius.
तो ये 31,000 में अगर आपको एलेक्सा चाहिए और आपको LED light चाहिए और आपको थोड़ा सा ज़्यादा आवाज़ सुनना है तो ये लें। अगर आपका बजट 18,000 से 24,000 के बीच है तो आप Revolve Plus भी ले सकते हैं जो मेरे पास है। इसका साउंड क्वालिटी भी दोस्तों पोर्टेबल होम स्पीकर की क्वालिटी के बराबर है, बस थोड़ा सा ये साइज़ में छोटा है और इसमें आपको यहाँ पे LED नहीं मिलेगा, आपको एलेक्सा और एप्पल एयरप्ले नहीं मिलेगा। पोर्टेबल होम स्पीकर में आपको एप्पल एयरप्ले का सपोर्ट मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है अगर आप एप्पल यूज़ करते हैं, बहुत ही ईजिली कनेक्ट हो जाता है। ये दोनों को आपस में कनेक्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये साउंड लिंक जो है सपोर्ट करता है और ये नहीं करता। तो अगर आपको दो स्पीकर कनेक्ट करने हैं तो आपको दोनों सेम लेना पड़ेगा, यानी कि Revolve Plus साउंड लिंक लेना पड़ेगा या साउंड लिंक जो ब्रांडिंग वाला बोस का कोई भी स्पीकर ले सकते हैं, बट ये और ये एक साथ कनेक्ट नहीं होता है। दोस्तों मैंने एक वीडियो और बनाया जिसमें मैंने कंपेयर किया Revolve Plus और पोर्टेबल होम स्पीकर को। वो वीडियो भी आपको मैं आई बटन और एंड स्क्रीन में दे दूंगा, आप वो भी देख सकते हैं आपका परचेसिंग डिसीजन बनाने के लिए। और दोस्तों आपको अगर इसका रियल साउंड सुनना है तो किसी सरफेस में रख के इसको चलाना होगा, तो सरफेस में बेस्ट साउंड देता है ये, मतलब आप अगर फ्लोर पे रखें तो बेस्ट साउंड देता है। किसी भी सरफेस में आप वैसे रख सकते हैं। अभी मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ कैसी क्वालिटी है। इसमें कैसा आता है। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों। Thank you so much for watching. Hopefully आपको परचेज में हेल्प मिली होगी। मेरा नाम है doctor Girish. Thank you so much, bye bye, take care.